नमस्कार स्वागत है आप सभी का आप देख रहें न्यूज 11 भारत और शाम 6 बजे तक की बड़ी ख़बरों को लेकर मैं हाजिर हो मुहम्मद फैसल चकवरपूर कमल देव गिरी हत्याकान में दो आरोपी के गरफ्तार हुई है गुलजार और मतियूर को पुलिस ने एरेश् कमल देव की रेकी करने का मुख्यारूप सतिश प्रदान और जाहिद अब बेफरार है सतिश से कुछ दिन पहले हुई थी कमल देव गिरी की जड़ब बड़े ख़वर आपको दिखा रहा है कमल देव गिरी हत्याकान जो कि चकरदरपूर में लगातार एक सब्ता तक जो है आक रोज देखा गया था बड़े संख्या में कमल देव गिरी के समर्थक सड़क पर उत्रे थे और आज दो आरोपियों के गिरीफ तारी हुई है चकरदरपूर में फिलाल मुख्यारों पे सतीश परदान और जाहिद अब भी फरार है और अदिव जानकारी के लिए चकरदरपूर से हमारे सहयोगी रुपेश हमारे साथ फोल लाइन पर जुड़ रहे जिव रुपेश क्या कुछ घटना कमल देव गिरी के हत्यकाण के बाद लगातार आरोपियों की छान बेन उनकी ग्रफतारी को लेकर जो तलाशी लिए जा रहे थी अब दो आरोपिय जह ग्रफतार हो चुके है क्या कुछ अधिक जानकारी है आपके पास कि अधिक का खुलाशा किया है और चकरवरपूर में उन्होंने पेस कॉंफरेंस कर इस मामले का जिव जानकारी दिया है इसमें इस हत्याकांग में दो आरोपिय अभी गिरफतार हुए है जो गुलजार हुसेन और मतियुर रहमान है और इसके अलावा अन्य और च्छे आरोपी अभी फरार है पुलिस के गिरफत से बाहर है और उनके छापे मारी के लिए पुलिस अलग अलग राजियों में पुलिस के टीम छापे मारी कर रही है इसके ने इस मामले में जो खुलाता किया है इसमें इस हत्याकान में मुख्य साजिस करता जो है सतीस परदान और जाहिर हैं जिन्होंने अलिच से लोगों के साथ आरोपियों के साथ बिलकर इस गढ़ना को अन्जाम दिया है और दो जो आरोपियों भी गिरफ्तार हुए हैं इन्होंने कमलडेव की गति वीडियों का आने जाने का जो जिसे बारत तारीक को जो कमलडेव चगरदरपूरे स्टेशन की और गय होती हुए थे वहां से वार्सी के लोरान भारत भावन चोक जहां पर की घटनास पर जहां इस हत्याकाइड को अपराधियों ने अजाम दिया तो इसकी रेकी कर रहे थे यह जो जो गिरफ्तार हुए हैं यह कमलडेव के आने जाने की रेकी कर रहे थे और अभी भी इस मामले में शे क्या है यह जब उन से पूशा गिया तो उन्होंने यह बताया कि सतीस पर्धान के साथ कमलडेव की जड़ब हुए थी और अभी यह कारण सामने आ रहा है लेकिन सतीस पर्धान और जाहिद जो मुक्य साजिस करता है उनकी गिरफ्तारी के बाद ही और भी जो और जो कारन सम जानकारी मिले की यह यहां ते जिले के स्वीका कहना है जी रुपेश जी बिलकुल आपने अहम जानकारी दी है कि क्या कि कमल देव गिरी हत्यकार के बाद लगा था रेक सबता तक जिस तरह से उनके समर्थक सड़कों पर थे आकरोश थे लेकिन आप आरोपियों के ग्रफ् सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस लावन भारत सच है तो दिखेगा